नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं Uksssc Cracker में। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा वन दरोगा भर्ती प्रक्रिया में जो अभ्यर्थियों द्वारा आपत्ति जताई गई थी, नॉर्मलाइजेशन से लेके प्रश्न डिलीट होने से लेके, तो अभ्यर्थी जो हैं वो कोर्ट गए थे और कोर्ट ने आयोग को आठ हफ्तों का समय दिया था, जिसमें कि जांच करिए कि क्या इसमें आपत्ति है। ठीक है, तो कोर्ट ने, आयोग ने अपने सारे जो हैं डॉक्यूमेंट्स जितने भी प्रूफ थे वो कोर्ट को दिए और कोर्ट ने वो सारी आपत्तियों को खारिज कर दिया। ठीक है, तो उसके है और आपका जल्द ही जो है फिजिकल होने वाला है। ठीक है, तो फिजिकल किस तरीके से होगा, एडमिट कार्ड कब आएंगे, वो हम डिटेल में जानें। तो आप देख सकते हैं ये हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में आया है नौ तारीख को, ठीक है, नौ मई को, जिसमें कि वन दरोगा भर्ती प्रक्रिया आपत्तियां खारिज हो चुकी है। अब ये खारिज किस लिए हुई है ये भी हम आपको बता देते हैं। कोर्ट ने जो जांच के लिए दिया था वो सिर्फ आयोग को दिया था, तो आयोग अपने को अपने को कभी भी गलत नहीं ठहराएगा, आयोग हमेशा अपने को सही ठहराएगा, अपने एक्सपर्ट्स को सही ठहराएगा। तो इसलिए आयोग ने कहा कि इसमें कोई भी आपत्ति नहीं है, सारे डॉक्यूमेंट जितने भी प्रूफ थे वो कोर्ट के सामने पेश करे हैं आयोग ने, जिसमें कि पाया गया था कि कोई भी आपत्ति नहीं है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं, ये आप न्यूज़पेपर की कटिंग आप पढ़ लेना, और जिसमें सीधे सीधे लिखा गया है कि ये जल्द ही इसका फिजिकल कराया जाएगा। ठीक है, तो और वीडियो का भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होने पर आप देख सकते हैं जुलाई के प्रथम सप्ताह में, ठीक है, इसकी शारीरिक परीक्षा हो जाएगी। ठीक है, तो ये काफ़ी बड़ा अपडेट है आपके लिए, जिसमें कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और इसमें फिजिकल हो जाएगा। ठीक है, तो फिजिकल आपका जुलाई में होगा, अभी पुलिस भर्ती का जो है होने वाला है, ठीक है, फिजिकल, और आपका जो एडमिट कार्ड है वो जून के लास्ट हफ्ता में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो जून में आपको लास्ट में मिल जाएगा, तो उसके लिए आपको मैं अपडेट कर दूंगा। तो अभी जिनका भी नाम है, ठीक है, आपका जिन जिन लोगों का भी मेरिट लिस्ट में नाम था फिजिकल के लिए, वो अपनी तैयारी करिए। और ये
और जो फिजिकल रहेगा आपका फॉरेस्ट गार्ड का और वन दरोगा का, दोनों का फिजिकल एक जैसा ही रहेगा। फिजिकल और मेडिकल की पूरी जानकारी इसमें देंगे, तो वीडियो को आप पूरा देखिए जिससे कि आप समझ पाएंगे। अगर आपका फॉरेस्ट गार्ड में भी फिजिकल रहेगा कुछ इस तरीके का ही रहेगा, तो पूरी वीडियो को ज़रूर देखें।
सबसे पहले जो आपका रहेगा वो आपका हाइट मेज़रमेंट रहेगा। ठीक है, तो फिजिकल में आपका हाइट मेज़रमेंट सबसे पहले होगा, जिसमें कि पुरुषों की जो लंबाई है वो 163 सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो महिलाओं की लंबाई है वो 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और जो सीने की नाप है वो सिर्फ आपकी पुरुषों की दी जाएगी। तो इसमें सबसे पहले देख लेते हैं कि जो आरक्षण दिया जाएगा, ठीक है, जो छूट दी जाएगी हाइट में, वो आपको 152 सेंटीमीटर की पुरुषों को, महिलाओं को 145 सेंटीमीटर की। तो ये जो छूट रहने वाली है अनुसूचित जाति, जनजाति, गोरखा, नेपाली, आसामी, लद्दाखी, सिक्किम, भूटान, गढ़वाली, कुमाऊनी, नागा, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, लहुआ के जो मेघालय के जितने भी अभ्यर्थी हैं तो उनको इनमें छूट दी जाएगी। तो उनके लिए जो है कि उनके पास क्या होना चाहिए, पर्वतीय सर्टिफिकेट होना चाहिए, हिल सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। इसके बाद जो है आपकी छाती की नाप देखी जाएगी, जिसमें कि आपकी जो छाती है पाँच सेंटीमीटर तक फूलनी चाहिए। ठीक है, तो पाँच सेंटीमीटर फुलाने के बाद आपकी विस्तारण जो है पाँच सेंटीमीटर तक होना चाहिए। ठीक है, तो ये आपका देखा जाएगा।
महिलाओं की जो है छाती की नाप नहीं होगी, सिर्फ पुरुषों की होगी और पाँच सेंटीमीटर फूलनी चाहिए, मिनिमम कुछ नहीं है, सिर्फ पाँच सेंटीमीटर तक फुलाना है, ठीक है। इसके बाद जो है आपकी दौड़ रहने वाली, जो कि आपको पच्चीस किलोमीटर दौड़ना है चार घंटे के अंदर। तो चार घंटे के अंदर मतलब ख़त्म कर देनी है दौड़। और महिलाओं को चौदह किलोमीटर दौड़ना है, जो कि अधिकतम चार घंटे के अंदर दौड़ना है। तो अगर आप पच्चीस किलोमीटर दौड़ें तो अगर आप सपोज़ एक सौ दस मीटर प्रति मिनट के हिसाब से दौड़ें, मतलब आप एक मिनट में एक सौ दस मीटर दौड़ते हैं, तो आप चार घंटे से भी कम के समय में जो है अपनी दौड़ को जो है कंप्लीट कर देंगे। अगर आप शुरुआत में ही तेज़ दौड़ेंगे तो आपका जो स्टेमिना है वो ख़त्म हो जाएगा और लास्ट में जो है आप दौड़ नहीं पाएंगे। तो धीरे धीरे करके दौड़िएगा, जैसे कि आप जॉगिंग करते हैं उस हिसाब से अगर आप दौड़ेंगे तो आपका जो है दौड़ कंप्लीट हो जाएगी। मतलब चार घंटे साढ़े तीन घंटे के अंदर अंदर जो है आप अपनी दौड़ को जो है कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद जो है आपका मेडिकल टेस्ट रहेगा, जिसमें कि आपकी आँखों की जांच होगी, कलर ब्लाइंडनेस देखा जाएगा, कानों की जांच होगी, पैरों के जो तलवे होते हैं वो देखे जाएंगे, साथ में जो है घुटने देखे जाएंगे, अगर आपके शरीर में कोई टैटू है, कोई निशान है वो भी देखा जाएगा, आपके दांतों की जांच होगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आंखों की जांच आपकी किस तरीके से रहने वाली है। तो इसमें जो है आपका, अगर आपको चश्मा लगा है तो वो भी चल जाएगा। तो आप देख सकते हैं किसी ऐसे अभ्यर्थियों को सीधी भर्ती द्वारा सेवा में किसी पद पर नियुक्त नहीं किया जाएगा जिसकी सामान्य दृष्टि प्लस माइनस फोर डायोप्टर से अधिक का दोष हो। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आपकी दृष्टि मतलब आंखों का जो लेंस, अगर आपने चश्मा पहना है तो फोर डायोप्टर, ठीक है, तो डी जो होता है डायोप्टर होता है, से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से जो शब्द दिखेंगे उनको आपको पढ़ना होगा। तो चार डायोप्टर से प्लस माइनस, ठीक है, मायोपिया हाइपर मायोपिया आपका जो है नहीं होना चाहिए। आप अच्छे से जो ये बोर्ड में आप देख रहे हैं शब्दों को, उनको आप पढ़ पाएँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ए बी सी डी करके जो है लिखा रहता है, इनमें आपको वहाँ हल्का सा जो है टेस्ट रहेगा और आपको चश्मे से देखना होगा, ठीक है। अगर आपकी दृष्टि चार डायोप्टर से ज़्यादा है, सपोज़ आपकी पाँच है या उससे अधिक है, तो आपको जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इससे कम है, अगर आपका zero point five, zero point seven five का चश्मा है तो वो मान्य रहेगा, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि हमारे चश्मे हैं, क्या वो चलेंगे, क्या वो नहीं चलेंगे, तो ये मैंने आपको क्लियर कर दिया है। इसके बाद जो है आपका कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट होगा, जिसमें कि जो है एक नंबर छुपा होगा इन नंबरों के अंदर, ठीक है। तो एक डिफरेंट कलर से जो है नंबर लिखा हुआ होता है, उसको आपको डिटेक्ट करके बताना होता है। तो ये जो रहता है कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट होता है, जैसे कि आप देख रहे होंगे ट्वेल्व लिखा है। तो इस तरीके से ही काफ़ी नंबर्स आपको दिखाए जाएंगे, आपको बताने होंगे कि कौन से नंबर हैं, कौन से सिंबल हैं। तो वो जो रहता है आपका कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट भी आपका रहने वाला है। इसके बाद जो है आपका घुटनों की जांच होगी, जिसमें देखा जाएगा कि आपके जो दोनों घुटने हैं वो अलग-अलग होने चाहिए, मतलब गैप होना चाहिए दोनों घुटनों के बीच में, ठीक है। तो चिपके हुए घुटने नहीं होने चाहिए। पैर अगर आप मिलाएंगे तो आपके घुटने नहीं मिलने चाहिए, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा पॉइंट है जिसमें कि काफ़ी कैंडिडेट्स जो हैं बाहर हो जाते हैं। तो पीछे से अगर आप देखेंगे तो आपके जो घुटने हैं उनके दोनों के बीचों में जो है गैप होना अनिवार्य है, ठीक है। तो ये एकदम सही पोजीशन है जिसमें कि आपका जो है सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो घुटनों में गैप होना बहुत कंपलसरी होगा। इसके बाद जो है आपके पैर के तलवे देखे जाएंगे जो कि आपके फ्लैट नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं पैरों में जो है गैप होना चाहिए, जो पैर के तलवे रहते हैं उनमें आपका जो है गैप होना चाहिए। तो आप अगर आप घर में देखना चाहते हैं तो पानी में अपने पैर डुबाइए, कहीं सूखी जगह पे आप करिएगा तो आपके जो है ऐसी छाप पड़ेगी, ठीक है। तो नॉर्मल फुट आपके देख सकते हैं आपके ऐसे होने चाहिए, ठीक है। तो फ्लैट फुट इसमें जो है रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं नॉर्मल फुट आपके होने चाहिए।
इसके बाद आपकी कानों की जांच होगी जिसमें कि देखा जाएगा कि आपके कान सही हैं, पर्दे सही हैं और कान बहते तो नहीं हैं, बस आप सुनने में सक्षम हो, ठीक है। तो बस इतना ही इसमें जो है देखा जाएगा। तो ये पूरा डिटेल जो है फिजिकल का, मेडिकल का मैंने आपको बता दिया है। तो बहुत से लोगों के सवाल थे कि अगर हमने टैटू बनाए हैं क्या उसमें दिक्कत हो सकती है। हाँ, आपकी जब मेडिकल होगा तो उसमें जो है आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि उनका कहना है कि इसमें अलाउ नहीं है, ठीक है। और बात कर लेते हैं दांतों की। तो दांत अगर आपके सही हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप अपनी सफाई से दांतों को लाइए, मतलब ब्रश करके लाइए, बदबू नहीं आनी चाहिए दांतों में से, ठीक है। और कीड़ा लगा है वो लगा है वो बात की बात है, बस इसमें सफाई मेन है, ठीक।
तो चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को आप ज़रूर से Subscribe कर लीजिए, क्योंकि कोई भी अपडेट मिलेगा तो सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे पूरी जानकारी के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।